Good morning students, I am engineer Ajay, welcome all of you in digital classes provided by रास्तान अकेडमी चुरू और प्रेपरेशन ऑफ एंट्रेंट्स एक्जाम ऑफ सैनिक स्कूल, मिलिटरी स्कूल, आर आएम से राइ स्पोर्ट्स स्कूल और नहोदेविलाद प्ले. तो स्टुडेंट्स ये अपने सब्जेक्ट साइन्स विग्यान की क्लास है और इसमें आज अपन नया चेप्टरे स्टार्ट करेंगे, नया टोपिक स्टार्ट करेंगे, विबिन यंत्रों यं उपकर्णों के आविश्कार, जो भी हमारे डेली यूज में, जो भी एक्विपिमेंट्स हैं, उपकर्ण हैं, यंतर हैं, वो काम में आते हैं, वो सब साइन्स की ही देन हैं, और उनका किसी ना किसी साइंटिस्ट ने आविस्कार किया है तो अपन उनके बारे में पढ़ेंगे कि कौन से उक्रण का आविस्कार कौन से साइंटिस्ट ने किया है और वो कौन सी कंट्री से बिलोंग करता और कौन से येर में किया है ठीक है तो इसमें अपने देखो अपन उसका नाम है फिर देश, जिस कंट्री है जिस देश से वो साइन्टिस्ट बिलोग करता है, समन्ध रखता है, उस देश का नाम पिर आगे है वर्स, और कौन से वर्स में किया है, ठीक है, तो पहला है अपने उपकर्ण कारपेट स्वीपर, ठीक है, कारपेट स्वीपर का आव पहल समय है, जोन हेरी सन नें, ठीक है, और का आविसकार किस देश से यह हैं, जोन हैरी सन ने, ठीक है, एस ने क्या, जان हेरी सनने, और John Harrison कौन से देश से बिलोंग करते हैं? जर्म curated और कब किया? वस 1735 में तो इसपे क्या है? तीन टाइप की बन सकते हैं पहला क्रोनोमेटर का आविष्कार किस ने किया? तो John Harrison कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? जर्मने से और कब किया क्रोनोमेटर का आविश्कार 1735 में, ठीक है, नेक्स्ट आपने थाइड नंबर का है गड़ी, यांत्रिक गड़ी, ठीक है, यांत्रिक गड़ी का आविश्कार किसने किया, आई सिंग वे लियांग सेंग, ठीक है, आई सिंग वे लियांग सेंग, कौन सी कंट्री स से बिंग करते हैं कोन से देश से चीन से कब गिया 1725 समः इवांटरिक गड़ी क्यों लacción फिंगर कोन से बिलग करते हैं चीन से और से वचसे मैं सेवन्टा ऐध ही सबस्क्द ex अधिक फैंडूलम गडिया जानते यह मिटने यह हिलता रहता है गडिमेट को पेंडूलम घडी का विश्कार की़त्स ने किया प्रिस्छियन क्यां फ्मक्र फिर्स्टीयन अमश्ने कियान से बिलाओ करता नेदर्लेंड से ऊछिए और कफ किया 1756 में 충 violating में तो वह क्योशन बनेंगे इस से भी पेंडूलम गड़ी का आविश्कार किस ने किया क्रिस्टियन क्यूंगेस ने कौन से देश से बिलोंग करते हैं निदरलेंड से और कब किया यह आविश्कार 1656 ठीक है नेक्स्ट है फिप नमबर का डीजल इंजन तो डीजल इंजन का गर्चवाइद कीश्टियन आविश्कार किस ने किया रूड॓ल्फ डिजल ने कौन से देश से बिलोंग करते हैं जर्मनिय से और कब किया 1895-1892 तो वही देश्टाट अब में और कभेंते संस्ति इंजन का जोए रूडानो डीजल ने कौन से से लोंग करते हैं जर्मनी से और कब किया 1895 1894 में नेक्स तरेड डाइनोमो ठीक है डाइनोमो डाइनोमो का किसने किया फिसकार माइकल फेराडे ने कौन से देश से बिलोंग करते हैं इंगलेंड से और कब किया 1831 में तो वही क्यों सिन मरेंगे डाइनोमो का आविश्कार किसने किया माइकल फेराडे ने क कौन से जेश से बिलोंग करते हैं इंग्लेंड इकाल क्या है इन्थोनिय उन्वेंशीर है युएसे इंवेंशन किस ने किया अभिसकार किस ने किया एंतोने प्लैट्शन ने अंतोने प्लैट्सन कौन से कंट्ररी से बिलोंग करते हैं युऐसे से घीक है नेक्स्ट रेच 것도 नम्बर का अपके कीशन आठेक इसमें इस द्धीक इस वोगते हैं न तो ड्रम होते हैं और डिस्क होते हैं तो डिस्क ब्रेक का किस ने किया तो डिस्क ब्रेक का आविश्कार किया एफ लेचेस्टर ने ठीक है बीटेन के वो रहने वाले थे बीटेन से वो सम्मन्द रखते थे कब किया 1902 में 1902 में ठीक है तो वोई क्यूस्टन बनेंगे डिस्क ब्रेक का आविस्कार किस नहीं किया तो एफ लेचेस्टर ने कौन से देश से कौन से कंट्री से बिलोग करते हैं बीटेन से और कब किया 1902 में ठीक है नेक्स्ट है DC मोटर ठीक है DC मोटर वो मोटर जो DC करेंट से जलती है एक तो होता है AC करेंट एक होता है DC जो अपने गरों में करेंट जो विजली आती है विदूत आती है वो होती है DC ठीक है alternating current ठीक है एक होता है DC करेंट जो पेटरियों से जो हमें पावर मिलती है जो इलक्रिसिटी मिलती है जो गाडियों में लगी हों होती है DC ठीक है direct current तो DC मोटर DC मोटर का जयनोब एगराम मेन है ठीक है Belgium के वो रहने वाले वो कब गिया ? 1803 में 1873 में तो वही क्यूशन बनेंगे D-C motor का अविचार इसनले किया J900-GramMO कहां के रहने वाले थे मेलजियम की और कब किया 1833 त्थी करें नेस्ट है A-C motor । थीक है तो आपको रहने वालों हने किया यू एसे के कब किया 1888 1888 में ठीक है तो वह क्यों सब्सक्राइब किस ने किया निकोला टेसला निकोला टेसला कहां के रहने वाले उसे और कब किया 1888 में ठीक है एलेक्ट्रो मेगनेट ठीक है इलेक्ट्रो मेगनेट का अविश्कार किया वीलियम स्टार्जन ने और वीलियम स्टार्जन बेटेन के रहने वाले और कब गया 1824 1824 में तो वही क्यों सब्सक्राइब एलेक्ट्रो मेगनेट का अविश्कार किस ने किया वीलियम स्टार्जन ने कहां के रहने वाले थे बेट फिलम बनी थी वो मूख चलचितर का मतलब जिन में आवाज नहीं आती थी ठीक है तो मूख चलचितर पहली फिलम मूख चलचितर की बनी थी वो किसने बनाई लुई ली प्रिंच ने और यूएसे के वो रहने वाले थे और कब बनाई 1855 में 1850 में तो वो ही क्योशन इन्वेंशन आविषकार किसने किया कौनसी फिलम का मूख चलचितर चलते है जिसमें तो लूई ली प्रिंच ने लूई ली प्रिंच ने रहने वाले थे यूएस document. और कब किया इन्होंने आविषकार? 1855 में नेक्स्ट घया फिलम वाख चलचितर वाग चलचितर का मतलब इसमें लोग चलते हैं, मूविंग करते हुए हमें दिखाई देते हैं वो, वाग चलचितर का अविश्कार किस ने किया, फिलम का, जे मुसोली वे हैंस वोक्त में, और जर्मनी से ये समंदर रखते थे, जर्मनी के ये रहने वाले थे, कब किया, 1922 में, फिलम जिसमें वाग चलचितर होते हैं, उसका अविश्कार किस ने किया, तो जे मुसोली वे हैंस वोक्त में, कहां के रहने वाले थे, जर्मनी के, और कब किया, 1922 में, नेक्स्ट है, फिलम संगीत यूप्त, ठीक है, एगले फिलम कौनसी है, जिसमें संगीत भी आता हो, दवनी भी आती हो, गाने भी बचते हो, फिलम संगीत यूप्त, संगीत यूप्त फिलम का अविश्कार किस ने किया, लीडी फोरेस्ट ने, कहां के रहने वाले हैं, USA के, और कब किया, 1923, 1923 में, संगीत यूप्त फिलम का अविश्कार किस ने किया, लीडी फोरेस्ट ने, USA के, कहां के रहने वाले थे, USA के, और कब किया, 1923, 1923, नेक्स्ट आप फाउंटेन पेन, ठीक है, फाउंटेन पेन का अविश्कार, लेविश वोर्टरमेन ने किया, और USA के रहने वाले थे, और कब किया, 1884, 1884 में, तो वही तीन क्यूश्ट ने, इससे पूट अप होते हैं, फाउंटेन पेन का अविश्कार किस ने किया, लेविश वोर्टरमेन ने, कब कहां के रहने वाले हैं, USA के और कब किया, 1884 में, तो आज की क्लास में, आपके लिए, इतने ही, 1, 2, 15 हो गए हैं, आपके, विभीन येंत्रों येंट करनों के, आविश्कार इनको आप अपनी, कोपी में, नोट डाउन कर लीजिएगा, प्लस, इनको याद कर लीजिएगा, लाइन कर लीजिएगा, ओके, थेंक यू,